हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका इंटरव्यू Classes में। बात करेंगे अपने half year examination 2023-24 class 10th subject English के पेपर के बारे में। आपका पेपर बिल्कुल इसी टाइप का आएगा। बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो इस पेपर में से आपको हूबहू मिल जाएंगे पेपर में। जो आपके इंपॉर्टेंट ईमेल है, कौन सा लेटर आएगा, पैराग्राफ, विजुअल एड, ग्रामर के टॉपिक और अपने English के तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपने करवा रखे हैं, अगर आपने नहीं देखे तो प्लेलिस्ट में जाकर इंपॉर्टेंट जो आपके ईमेल है, ठीक है, ग्रामर के टॉपिक है, पैराग्राफ राइटिंग है, वो ज़रूर देखिएगा। वहाँ से बार बार क्वेश्चन रिपीट होते हैं, जो कि सारा जो आपके लिए मटेरियल यूज़फुल है वो अपलोडेड है, प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। इसके अलावा अपने मैथ्स हो गया, साइंस, एसएसटी, संस्कृत, हिंदी, इन सभी के पेपर अपलोडेड हैं, ठीक है ना। मैथ्स, एसएसटी, साइंस और English, इन के पेपर तो कंप्लीट सोल्यूशन के साथ अपलोड है ताकि एग्ज़ाम आपका शानदार हो, ठीक है। प्लेलिस्ट में सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे, ठीक है। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और इस चैनल पे आपको हर ऑथेंटिक न्यूज़ मिलेगी आपके एग्ज़ाम के रिलेटेड, ठीक है। आपके पेपर पैटर्न कैसे रहेंगे, हर चीज़, एग्ज़ाम कब होंगे, ठीक है ना, सबके बारे में। चलिए देखते हैं। सबसे पहले सेक्शन ए रहेगा जो आपके 70 मार्क्स का होगा। इसमें से आपको कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि ज़्यादा मुश्किल नहीं है, ठीक है ना। इसके बाद में जो आपका पैसेज रहेगा, अनसीन पैसेज, वो छोटा पैसेज रहेगा और उसमें से भी लगभग छः सात छः सात नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके बाद में जो है आपके ग्रामर पोर्शन शुरू होता है, जिसमें सेक्शन बी, जिसमें ग्रामर पोर्शन और लेटर, एप्लीकेशन, ईमेल और पैराग्राफ राइटिंग वगैरह पूछे जाते हैं, ठीक है ना। तो ग्रामर में देखिए किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए हैं। Pooja dash the novel since morning, यहाँ पे सिंस का इस्तेमाल हुआ है। जहाँ भी सिंस आए ना, उधर आपको हमेशा हैज हैव बीन के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाना है, ठीक है ना। तो यहाँ क्या लिखेंगे, पूजा सिंगुलर है तो पूजा हैज बीन रीडिंग, ठीक है ना, पूजा हैज बीन रीडिंग, इस प्रकार से भर देंगे। अगला है the earth dash round the sun, universal fact है ये, ठीक है ना। तो रिवॉल्व, रिवॉल्व यानी घूमना हुआ, ठीक है। तो the earth, अर्थ क्या है, सिंगुलर है ना, तो रिवॉल्व्स, इसके पीछे एस लगा देना है, ठीक है ना, एस लगा देना है और प्रेजेंट सिंपल टेंस पर देना है, ठीक है। Sunil dash a song now, now यानी अब, अब क्या मतलब अब कंटिन्यू चल रहा है काम, ठीक है ना, प्रेजेंट कंटिन्यू को शो करता है नाउ। तो यहाँ पे क्या करेंगे, सुनील सिंगुलर है तो इज सिंगिंग, क्या भर देंगे हम इसमें, भर देंगे इज सिंगिंग। नेक्स्ट देखिए, when I entered the room he dash a mango. देखिए जब भी व्हेन का यूज़ करते हैं ना तो दो एक्शन होते हैं, दोनों पास्ट सिंपल में हो सकते हैं या दोनों में एक पास्ट सिंपल और एक पास्ट कंटिन्यू हो सकता है। आपको एक्शन पता लगाना है कि छोटा एक्शन कौन सा है, लंबा कौन सा है। तो एंटर्ड क्या है, एक शॉर्ट एक्शन है, जबकि ईट खाने का काम क्या है, इसके कंपेरेटिवली क्या है, बड़ा एक्शन है, लंबा एक्शन है। तो यहाँ आएगा ही वॉज, क्योंकि पास्ट में रहेगा ना, तो ही वॉज ईटिंग।
He was eating आपको फिल कर देना है। फिर अगला देखिए, आपको इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है। Shyam, Ram said to Shyam what are you doing now, ठीक है ना। अब इसको चेंज करने के लिए क्या करेंगे, आपने कहा ये क्वेश्चन पूछा गया है, जो क्वेश्चन पूछते हैं उनको सेड टू की जगह किसमें लिखते हैं, आस्क में, ए एस के ई डी, ठीक है, आस्क लिख दिया। फिर श्याम आ जाएगा। फिर जो इन्वर्टेड कॉमास हैं इसको हटा के कुछ नहीं लिखना, वॉट का वॉट आएगा, ठीक है ना, वॉट का क्या आएगा, वॉट. तो क्या लिखा, राम आस्क्ड श्याम वॉट. अब देखिए वापस क्वेश्चन नहीं बनाना होता है इसको, ठीक है ना। तो जो अपने इधर यू लिखा है इसको चेंज करिए। आपने कहा यू कौन सा पर्सन है, यू है अपने सेकंड पर्सन, तो ये होगा चेंज अपने ऑब्जेक्ट के अनुसार। ऑब्जेक्ट है श्याम, तो श्याम के लिए थर्ड पर्सन प्रोनाउन क्या होता है, ही, ठीक है ना। सब्जेक्टिव केस में क्या होगा, ही। फिर ही के साथ अब क्या लिखेंगे, आर, टेंस चेंज करना है इसलिए आर नहीं, आर को वॉज वर में चेंज करेंगे तो he was. फिर क्या है, doing, he was doing now, now को चेंज कर देंगे then में, ठीक है ना, किसमें, then में चेंज कर देंगे, और क्वेश्चन मार्क पीछे नहीं लगाना, फुल स्टॉप लगाना। इस प्रकार से आपको ये कर लेना है, ठीक है। तो पूरा सेंटेंस क्या हुआ, Ram asked Shyam what he was doing then, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। अगला देखिए, Sita said to Geeta please sing a song for me. तो आपने कहा सीता सेड टू, अब देखिए प्लीज और काइंडली जहाँ आए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से स्टार्ट नहीं हो रहा है, प्लीज और काइंडली आया है, अगर फर्स्ट फॉर्म से स्टार्ट हो तो भी आपको क्या करना है, हमेशा यहाँ लिख देना है रिक्वेस्टेड या एडवाइज्ड ऐसे शब्द, ठीक है, क्योंकि प्लीज आया मतलब रिक्वेस्ट की जा रही है। तो Sita requested Geeta to, please को हटा देना क्योंकि रिक्वेस्टेड लगा देना, to sing a song for me नहीं आएगा। अब मी किसके अकॉर्डिंग, इस सीता के अकॉर्डिंग चेंज होगा, तो इसका थर्ड पर्सन आपने क्या होगा, प्रोनाउन, जो कि ऑब्जेक्टिव केस, क्योंकि ऑब्जेक्ट की जगह आ रहा है ना, तो हर, हर, ठीक है ना। तो क्या लिखेंगे, Sita requested Geeta to sing a song for her, ठीक है ना। अगला देखते हैं, अगर ये टॉपिक आपने नहीं देखा तो अपने चैनल पे बहुत ही शानदार ढंग से अपलोड किया हुआ है, उससे बाहर क्वेश्चन आता ही नहीं है, ठीक है ना। तो देखिए, he as well as I dash taking tea, अब आपको इस एम आर में से चूज करना, तो जैसे ही एज वेल एज आपको मिला तो इसके अकॉर्डिंग हमेशा जो अपने पहले सब्जेक्ट होता है ना उसके अकॉर्डिंग वर्ब भरनी होती है, ठीक है ना, एज वेल एज। तो ही के अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या आएगा, इज आएगा, क्या आएगा, he as well as I taking tea, ठीक है ना। तो इसमें क्या आएगा अपने, इज आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए, द नंबर ऑफ हॉर्सेस, देखिए एक होता अ नंबर ऑफ, एक होता द नंबर ऑफ. जब भी अ नंबर ऑफ हो तो हमेशा प्लूरल भरिए, ठीक है, a number of horses are होता, ठीक है, लेकिन जब भी द नंबर ऑफ आए हमेशा सिंगुलर लगाओ इज, ठीक है ना, ये ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं, जिसमें आपको पैसिव में चेंज करना है। Police has arrested the thief, main verb के बाद में जो होता है उसको आगे लाओ। आपने कहा the thief है, थीप को आगे लाओ, the thief, ठीक है ना, the thief. फिर क्या है, हैज अरेस्टेड, तो देखिए हैज है जब आता है ना तो एक नया शब्द हमें लगाना होता है, वर्ड बीन, ठीक है ना। तो थीप सिंगुलर है तो हैज तो आएगा ही, हैज बीन, हैज बीन। फिर क्या है, अरेस्टेड थर्ड फॉर्म आएगी, ठीक है ना, अरेस्टेड। अब आगे बाय पुलिस नहीं लिखने की ज़रूरत है, क्योंकि चोर को पकड़ने का काम किसका होता है, पुलिस का ही होता है, तो बाय पुलिस नहीं लिखना है, ठीक है ना। The thief has been arrested, काम खत्म। अगला देखिए, Ram is plucking the flowers in the garden, ठीक है, तो इस प्लकिंग है तो इसके बाद में the flower से आगे आ जाएगा, तो आपने लिखा the flowers, क्योंकि ये प्लूरल है तो आर, तो मैंने लिखा the flowers are, the flowers are plucking. अब देखो is am are आता है तो हमेशा बीइंग लगाते हैं, आप क्या लगाते हैं, being, being, is being, the flower are being, है ना, फ्लावर्स प्लूरल था इसलिए आर बीइंग प्लकिंग। अब प्लकिंग की थर्ड फॉर्म होती है plucked, plucked by Ram in the garden, आप लास्ट में लिख सकते हैं, ठीक है ना। अगला देखिए, लिखना ही है वैसे इन द गार्डन तो, ठीक है ना। Frame questions to get the following answer, अब क्वेश्चन फ्रेम करना आपको, तो I cross the river by boat. अब आपने देखा कि I cross the river by boat है, ठीक है ना, तो हाउ, हाउ यानी किस प्रकार से क्रॉस की, तो हाउ क्योंकि यहाँ पे क्रॉस्ड है, सेकंड फॉर्म है, तो how did, how did I है, आई मतलब मैंने रोड नदी को पार कर, मतलब बोट से पार की, ठीक है ना। नदी को क्रॉस कैसे किया, नाव से किया। तो सवाल क्या पूछा होगा कि तुमने नदी कैसे पार की, तो आई को किसमें कन्वर्ट करेंगे, हमेशा यू में करेंगे। हाउ डिड यू, अब क्योंकि यहाँ पे डिड आ चुका है तो मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, how did you cross the river, ठीक है ना, द रिवर. अब क्योंकि आपको क्वेश्चन पूछा था, क्वेश्चन मार्क लगा दीजिए, बाय बोट नहीं लिखना क्योंकि बाय बोट तो अपना आंसर है, ठीक है ना। तो how did you cross the river, question बन गया। अगला देखते हैं जिसमें आपसे पूछा गया क्वेश्चन टैग। हम जानते हैं क्वेश्चन टैग कैसे बनाते हैं, ठीक है, वीडियो पढ़ा है, आप 10 मिनट निकाल के देखिएगा, कोई क्वेश्चन गलत नहीं होगा। I never tell a lie, तो इसमें टैग पहले पता करिए, सेंटेंस नेगेटिव है तो टैग बनेगा पॉजिटिव, यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो वर्ब से ही हेल्पिंग वर्ब निकालेंगे। तो टेल है, टेल के लिए टेल फर्स्ट फॉर्म है ना तो डू या डज आएगा। तो आपने कहा यहाँ तो आई है तो आई के लिए क्या आता है, डू, ठीक है, डोंट नहीं करेंगे। अगर यहाँ पे अपने क्या नेवर नहीं होता तो डोंट लिखते, डू आई, सिर्फ डू आई लिखना आपको, क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है पीछे, ठीक है ना। फिर अगला देखते हैं, Why did Lencho say the rain drops were like new coins? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड किए हुए हैं चैनल पे, उन्हीं में से आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, तो इनकी तैयारी आप अच्छे से कर लीजिएगा, ठीक है ना। ये सारे प्रश्न आपको लगभग प्रश्न उसी में से आ रहे हैं और आपको वहाँ पर मिल जाएँगे, ठीक है ना। फिर आपकी एक पैसेज दिया रहेगा, उस पैसेज में से आपको क्वेश्चनों के आंसर देना है जो क्वेश्चंस दिए हुए हैं। फिर स्टेंजा आएगा, स्टेंजा में से आपको सिर्फ क्वेश्चन पढ़ के उनके आंसर देने हैं, ठीक है ना। ये स्टेंजा पढ़ा और इन क्वेश्चंस के आंसर। तो पोएम के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो भी अपलोड किए हुए हैं, दोनों बुक्स के तो हैं, पोएम्स के भी क्वेश्चंस अपलोड किए हुए हैं, आप वहां जाकर देख सकते हैं, ठीक है ना। फिर नेक्स्ट है आपके एक और स्टेंजा जिसमें से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है ना। तो दो स्टेंजा आपसे पूछे जाएंगे पोएम में, चैप्टर से, ठीक है ना। फिर आपके बड़े क्वेश्चन आएंगे सेक्शन सी के अंदर, जिसमें अपने ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बार बार आता है, आप इसको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ठीक है ना। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में करवा रखा है, ठीक है ना। तो क्वेश्चन तो सारे करवा रखे हैं, आपको बस उनको एक बार वो वीडियो देख लेना ताकि आपके क्वेश्चंस आसानी से सॉल्व हो जाए, ठीक है। सेक्शन बी में क्या दे, डी में क्या दे रखा है कि आप क्या है, शुभम है और आपको लिखना है एक लेटर, ठीक है ना। किसके लिए? परमिशन लेनी है हिस्टोरिकल टूर के लिए। नहीं तो आप ईमेल लिखिए importance of games in students life, कि जो गेम्स होते हैं उनकी स्टूडेंट लाइफ में कितने इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। फिर आपको स्टोरी दे रखी है wolf and the wolf and thirsty, hungry and thirsty, ठीक है। वॉल्फ और लैम्ब वाली दे रखी है स्टोरी, और उसकी और में है वो स्टैग वाली दे रखी है, ठीक है ना, जिसको अपने हॉर्न्स बहुत प्यारे होते हैं, सींग बहुत प्यारे होते हैं, ठीक है ना। फिर विजुअल एड दे रखा है और उसके बाद में आपको दे रखा है माय बेस्ट टीचर, या तो ये करिए आप विलेज लाइफ के बारे में है, ठीक है ना, या फिर आप माय बेस्ट फ्रेंड के बारे में लिखिए, ठीक है ना। इतना आसान पेपर रहता है, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है। आप दो चार पेपर सॉल्व कर लेते हैं तो भी आप इसको आसानी से कर पाएंगे, ठीक है ना। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।